चर्चा में लगातार सवाल जारी है कि गुड गवर्नेंस का प्रतीक क्या बनने जा रहा है, और मैं अब पंकज जी आपके पास आऊंगा क्योंकि ब्रेक पर जाने से पहले तमाम तरह के सवाल आए। हालांकि इशारा कुछ ओम सैनी जी ने करने की कोशिश की कि चाहे सरकारें कैसी भी रही हो, लेकिन सवाल फिलहाल क्योंकि गुड गवर्नेंस डे आपकी सरकार ने बनाया है, इसलिए जवाब आपसे बनता है।
बिल्कुल, देखिए, केंद्र <clears throat> सुशासन जो है केंद्र सरकार की योजना थी, सुशासन दिवस मनाया जा रहा, सुशासन दिवस ये था। अब इन्होंने पूछा सुशासन दिवस कैसे रहा? भंवर जी ने बड़ा जोर से बोला कि साहब बिजली जो है गांव में नहीं मिल रही। भंवर जी, ये जो देश, देश और प्रदेश का जो कर्जा है ना, ये प्रत्येक व्यक्ति के ऊपर कर्जा है, ना कि कोई सरकार के ऊपर कर्जा है। कोई भी नेता ला करके यहाँ से पैसा नहीं देगा। जब भारतीय जनता पार्टी की सरकार जब आई थी तो तीन हजार करोड़ रुपए का जो है डेप्ट जो है लॉसेस थे जब दो हज़ार तीन के अंदर सरकार ने संभाला था। और एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, एक सर यार बोलने दीजिए, मैंने इनको नहीं बोला, मैं आपको पूरे उदाहरण दे रहा हूं।
सरकार बनाने से पहले पता नहीं था कि आपको इस बात का? नहीं नहीं नहीं, आपको, आप देखिए, आप आंकड़ों में भ्रमित करने का प्रयास मत कीजिए कि इतना कर्जा था।
नहीं, गलत बात अश्विनी जी, या तो देखिए चैनल पर सुनने के मौका दिया
आपकी, आपके
लोकेश
जाना चाहिए।
मुख्यमंत्री प्रदेश में
जी, लोकेश जी, लोकेश
मैं सुशासन की बताऊंगा,
यही कहते
जी, लोकेश जी,
यदि जनता, जनता नहीं, जनता मानेगी तो नहीं, नहीं हम दे रहे हैं।
हैं कि खजाना खाली है हमारे पास, लेकिन जनपथ पे आपको करोड़ों लुटाने के लिए पैसा है।
लोकेश जी, लोकेश जी,
देखिए ये चीज गलत है, नहीं आप बोलने दीजिए आप, नहीं ये क्या तरीका है?
आप वहां पे अपनी सरकार की सालगिरह मना सकते हैं, लेकिन तब खजाना खाली नहीं होता।
नहीं ऐसा तेज बोलने की आवश्यकता हुई,
अब आप ये दलील देते हैं,
लोकेश जी, लोकेश जी,
मतलब आपकी स्थिति नहीं
अब आप दलील देते हैं कि हमारे
आपकी बारी आएगी,
आई तो आप तेज बोलने लग
पास पैसा
बोलिएगा,
गए,
नहीं है। अगर जनता के कल्याण के लिए आपके पास
बोलिएगा आप बिल्कुल।
नहीं गलत चीज है ये।
पैसा नहीं है तो आपको कोई अधिकार नहीं है कि आप जनपथ पे करोड़ों रुपए खर्च करके आप अपने सरकार की सालगिरह मनाएं।
मैं आपको एक एक डिपार्टमेंट बता रहा हूं सुशासन की, अरे एक एक डिपार्टमेंट बता रहा हूं सुशासन के साथ, सुनो तो सही आप।
लोकेश जी आप जवाब ले लीजिएगा, एक बार सुन लेते हैं पंकज जी को, एक मिनट इत्मीनान से सुनते हैं, फिर जवाब लेंगे। बिल्कुल।
देखिए जहां तक बिजली की बात थी, दो हज़ार तीन के अंदर जब आया हमारे पास में तीन हज़ार समथिंग करोड़ का नुकसान था। उसके बाद में दो हज़ार आठ के अंदर जब हमने छोड़ा तो करीबन नौ हज़ार समथिंग का करोड़ का जो है डेट्स इनके ऊपर छोड़ा। उसके बाद में आप देखिए कि बिजली के उत्पादन के अंदर क्या काम हुआ, बिजली का उत्पादन कहीं नहीं हुआ। जो फीडर रिनोवेशन था वो फीडर रिनोवेशन बंद हो गया, जो लाइनें जो है अंडरग्राउंड होनी थी वो बंद हो गई। उसके बाद में आप देखिए कि जब शासन गया, नहीं
देखिए पंकज जी गिनाइए मत,
अश्विनी जी, मैं टोकूंगा, ये
सुशासन देखिए
देखिए
गलत
मैं फिर कह रहा हूं,
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल
गलत आंकड़े दे रहे हैं।
देखिए मैं कह रहा हूं आपको, नहीं देखिए
इनको जानकारी देना
लोकेश जी
देखिए
चाहता हूं कि
मैं हूं।
देखिए देखिए आज मैं आ रहा हूं ना, मुझे सुनने तो दीजिए।
भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने सिर्फ 1500 मेगावाट बिजली का उत्पादन किया था, जिसे congress सरकार ने
देखिए सत्ताईस सौ मेगावाट किया,
अरे चाहे पंकज जी हो चाहे लोकेश जी,
जिसे congress सरकार ने साढ़े सात हजार मेगावाट करके छोड़ के दिया इनको।
साढ़े सात
देखिए पंकज जी और
अगर ये
हजार मेगावाट आई है क्या?
लोकेश जी,
अगर ये लोग इस बात को बरगलाने का प्रयास कर रहे हैं प्रदेश की
लोकेश जी
देखिए ये झूठ, ये साढ़े सात हजार मेगावाट आज भी है क्या?
जनता को, इन्होंने इनके समय में इनके समय में सिर्फ 1500 मेगावाट
मैं दोनों, आप
साढ़े सात
बिजली का उत्पादन
दोनों का
हजार मेगावाट आज भी है
किया था
ऑडियो म्यूट कर दूंगा।
क्या?
और प्रदेश की पिछली सरकार ने साढ़े सात हजार मेगावाट बिजली का
लोकेश जी मैं आपका ऑडियो, मैं, मैं कहूंगा कि लोकेश जी
सर देखिए ये गलत चीज है।
उत्पादन इनके लिए छोड़ा है।
का ऑडियो म्यूट किया जाए एक बार, क्योंकि देखिए बहस की बात नहीं, आरोप प्रत्यारोप की बात नहीं, सीधा सा एक सवाल है, उसका जवाब लेना चाहूंगा। मैं पंकज जी पहले आपको ये कहूंगा कि मैं सुशासन के लिए पूछ रहा हूं, मैं आप पे आरोप की सवाल नहीं पूछ रहा कि congress ने क्या किया। मैं ये जानना चाहता हूं कि आज का जीवन आपने पूरे देश के सामने रहा कि गुड गवर्नेंस के नाम रहेगा, तो मैं आपसे ये जानना चाहता हूं कि अब आगे क्या करने जा रहे हैं। पहले जो हुआ उसका सवाल नहीं है, गुड गवर्नेंस आगे की बात है।
नहीं, लेकिन जो जो बात जो है भंवर जी ने उठाई कि भाई सरकार ने जो है एक साल के अंदर क्या किया, उसमें क्या शासन दिया, तो हमने बताया ना भाई क्या शासन दिया। हमने जब आप किसी भी चीज का जो आज की हालात हैं कहीं ना कहीं आगे आकर के जो डेप्थ बनेंगे वो भी तो आपकी जिम्मेदारी है। आज किसी भी चीज पे ये तो नहीं हो सकता, मैं कह रहा हूं ना आगे आज आप देखिए कि जिस तरीके से ढाई सौ मेगावाट का जो है वहां पर शिलान्यास हुआ, चार सौ मेगावाट का ये हुआ, करीबन करीबन एक हजार मेगावाट के लिए अभी बिजली का जो है प्रबंधन किया गया।
आप आगे क्या करना चाह रहे हैं सीधे से ये बताइए।
और ये बात की गई कि चार साल के अंदर पच्चीस हजार मेगावाट बिजली जो है यहाँ से बन करके तैयार होने लगेगी। और कंजम्पशन देखिए मैं बता रहा हूं, आप बिजली की बात है जी।
देखिए मैं मैं सीधी सी बात करता हूं, आज एक सर्कुलर जारी हुआ, सुनिए, आज एक सर्कुलर जारी हुआ प्रशासनिक सुधार विभाग की तरफ से, कहा गया कि तमाम अफसरों को रात्रि चौपाल लगानी चाहिए, गांवों के दौरे करने चाहिए और कम से कम अफसर गांवों में जाएंगे तो जो बुनियादी परेशानी है, चाहे पंकज जी ने, चाहे भंवर जी ने जिक्र किया या लोकेश जी ने जिन बातों का जिक्र किया और ओम सैनी जी ने भी इशारा किया, वो जो छोटी छोटी परेशानी है, बर्थ सर्टिफिकेट बनाना है, डेथ सर्टिफिकेट बनाना है, जन्म प्रमाण पत्र बनाने हैं,
जी,
जमीन का नामांतरण।
तमाम तरह की बात है, जमीनों के रूपांतरण की बात है, ये आम आदमी की समस्या है, बुनियादी समस्या है। पानी बिजली के कनेक्शन नहीं हो रहे, लंबित पड़े हैं मामले, खेत के लिए इंतजार करना पड़ता है, ये छोटी छोटी समस्याएं हैं जो अगर लगातार अफसर गाँव में जाएंगे उनका समाधान हो जाएगा, लेकिन ऐसा हो नहीं रहा।
अश्विनी जी, हाँ मैं बता रहा हूं ना, नहीं अश्विनी जी देखिए वो सर्कुलर मैं आपको कह रहा हूं ना, बिजली की बात की आपने, जब बिजली का उत्पादन करेंगे तो बिजली दे पाएंगे।
इस पर क्या हो रहा है? आपके सर्कुलर पहले भी जारी हुए, उन पर काम नहीं हुआ।
बिजली के बारे में बताया, पानी के बारे में जो बीसलपुर लाइन थी, बीसलपुर लाइन का जो है उद्घाटन पूरा का पूरा लाइन डालने का काम भारतीय जनता पार्टी में हुआ। उसके बाद में अभी जब हम सरकार में आए तो हमने कहा कि बीसलपुर बेसिकली आज की तह पर जो है पूरे लोगों को पानी की सप्लाई में शॉर्टेज रहती है, तो हमने कहा कि इसको जो है हम जो है चंबल से जोड़ेंगे, उस पर काम जो है चालू कर दिए, जो है डीपीआर बनकर के आने वाली है, आने वाले टाइम के ऊपर टेंडर्स हो जाएंगे।
जी। जी।
ये जो है पानी की जो समस्याएं थी, इन पानी की समस्या पर जिन जिन देशों प्रदेशों में समस्याएं चल रही थी, एक मिनट एक मिनट
पंकज जी, चंबल में खुद में पानी नहीं है, कहाँ से ले आओगे यार?
लोकेश जी, अब मैं, मैं चाहूंगा अब आप जवाब दें।
सर, तीन तीन कैसी बातें करते हैं सर, या तो देखिए गलत चीजें ये।
पंकज जी, उसमें खुद में पानी नहीं है, किसको दे देगी?
लोकेश जी, लोकेश जी, अब आप बताइए कि ये तमाम तरह की जो
चंबल में कहाँ पानी है इतना?
आप आप एक काम करिए, अलग से रख लीजिएगा एक मिनट,
योजनाएं फिजिबल है, क्या बात हो सकती है इन पर?
नहीं, चंबल में इतना पानी नहीं है जो राजस्थान को
नहीं
नहीं नहीं, देखिए
पिला देगी।
किसमें
मेरी बात सुनिए अश्विनी
आप
चंबल में पिछली बार
जी,
पंजाब से सुनो सुनो,
आप एक काम करिए,
आप पंकज
भंवर
आपकी पंजाब में
जी,
जी, भंवर जी मैं आऊंगा
नहीं नहीं कितने
सहयोगी सरकार है,
आपके पास,
पंकज जी,
आप पंजाब से अपना हिस्से का पानी क्यों नहीं
आऊंगा सर, भंवर जी आऊंगा मैं आपके पास।
भंवर जी,
लेते?
अरे एक सेकंड, वो भी आ रहे हैं ना, अरे वो,
पंजाब से अपने हिस्से का पानी तो ले लो, अपनी खुद की गवर्नमेंट भी वहां चलाते हो साथ में। पंजाब में अपने राजस्थान का जो हिस्से का पानी है वो आप क्यों नहीं ले पा रहे?
अरे तो मैं बता रहा हूं वो पानी चंबल का यहां आएगा, वहां गंगानगर जाएगा।
गंगानगर के लोगों को पानी देने से मना कर रहे हो आप, वहां पानी जो मिलना चाहिए वो पानी वहां नहीं दे रहे हो, पंजाब से अपना हिस्सा नहीं ले पा रहे हो,
जी पानी एक मसला है भंवर जी, एलसी जैन
मैं कह रहा
आप नदियों को जोड़ने की
साहब आप
हूं मतलब
बात कर
बने रहिए
खाली
रहे हो।
बिल्कुल।
कहीं ना कहीं जो चीजें हैं, देखिए कहीं ना कहीं या तो सुशासन की बात सुनी जानी चाहिए कि आप किस किस चीजों पर बात करनी चाहिए,
नहीं, सुशासन अश्विनी जी देख, एक
चलिए, मैं आपने जो जिन
नहीं किसी चीज बात पर मैं कह रहा हूं
साल तक लोग देख रहे
बातों का जिक्र
आपको।
हैं ना।
हाँ दूसरा, हाँ हाँ
किया, देखिए पंकज जी, भंवर जी रुकिए आप, पंकज जी ने जिक्र किया बिजली और पानी का। लोकेश जी पहले मैं इस पर जवाब चाहूंगा, क्या ये योजनाएं आने वाले वक्त में कारगर साबित हो पाएगी, क्या गुड गवर्नेंस का प्रतीक बन पाएगी?
देखिए, अगर भारतीय जनता पार्टी इस दिशा में एक कदम भी आगे बढ़ाती तो ये समझ में आता कि भारतीय जनता पार्टी को इस प्रदेश की जनता की फिक्र है और ये बात कर सकते हैं और हम भी ये अनुमान लगा सकते हैं कि अगर ये काम करना चाहते तो वास्तव में कर सकते थे, लेकिन पूरे एक वर्ष में एक कदम भारतीय जनता पार्टी आगे नहीं बढ़ी है।
स्पीड स्लो है, आप ये मान रहे हैं।
नहीं, स्पीड नहीं, काम ही नहीं किया उस दिशा में।
चलिए मैं ओम सैनी जी आपसे भी जवाब चाहूंगा जी।
आप सिर्फ बातें करते हैं और उस दिशा में काम नहीं करना चाहते हैं, तो कैसे आप सुशासन देना चाहेंगे?
हाँ हाँ लोकेश जी लोकेश जी जरा आप सुनिए सुनिए, आप टू the point बात करें, टू the point बात
आपका सुशासन अगर इस प्रदेश का विधायक, इस प्रदेश का मंत्री अगर गाली दे के बात करना चाहता है उसे
लो
करें,
सुशासन कहते हैं,
चलिए चलिए ओम सैनी
to the
तो मुझे नहीं
जी भी आपसे ही जुड़ा
point, to
लगता कि
कुछ कह रहे हैं
the
प्रदेश की जनता आपके सुशासन के लिए तैयार रहेगी।
जी। ओम सैनी जी
आप ये नहीं, ये आप ये नहीं पूछ रहे कि चौदह पंद्रह के अंदर इन्हें चालीस हजार कृषि कनेक्शन देने थे, उसमें से कितने दे दिए, क्योंकि आपको पता नहीं है। और इन्होंने वो पत्र जारी नहीं किया एक साल कंप्लीट होने पर कि हमने ये दावा किया था और हमने ये कर दिया, वो नहीं लगे हैं। चार सौ केवी के और दो सौ केवी के स्टेशन बनाने थे, वो नहीं बने हैं। ये बात अगर आप पूछें तो अर्थ लगेगा। आप सिर्फ को कि नहीं किया, नहीं किया, नहीं।
नहीं नहीं नहीं, देखिए तमाम जो चीजें हैं कि इन्होंने जो अपना घोषणा पत्र बनाया और उसमें बात की कि
हाँ
ओम सैनी जी, ओम
हम इतने कृषि
नहीं, साल भर का,
सैनी जी, ओम सैनी जी,
कनेक्शन देंगे, इतने
साल भर का।
ओम सैनी जी, ओम
घरेलू कनेक्शन
जी जी
सैनी जी, इनकी सरकार ने एक
देंगे, उन कनेक्शनों की
ये बजट घोषणा
सेकंड, एक सेकंड,
इनके पास नफरी नहीं है।
है, बजट घोषणा है, बजट घोषणा है।
एक सेकंड, एक
बजट
अच्छा,
सेकंड, एक सेकंड,
में आपने घोषणा
हाँ
नहीं नहीं, जयपुर के अंदर, जयपुर के अंदर सरना डूंगर के ऊपर इन्होंने जीएसएस बना दिया, लेकिन उसकी बिजली कनेक्शन नहीं आ सकता क्योंकि जगह बीच में जो है वो, वो जो है उसकी है, फॉरेस्ट, उसकी सेना की जमीन है, वो नहीं दे रही है।
की तब भी ये कहा कि हमारे पास में बजट नहीं है, हमारे पास पैसा नहीं है, लेकिन जब इनको खुद का वो मनाने की, जश्न मनाने की बात आती है तब इनके पास पैसा होता है। ये पानी की बात नहीं करते कि स्वच्छ पानी कैसे देंगे, कैसे चिकित्सा सुविधाओं में ये इजाफा करेंगे, वो
अब आप बताइए क्या करें बीजेपी इसमें? नहीं, ये सुशासन है क्या?
ये
देने के इनके पास जवाब नहीं है।
नहीं, शासन है, सुशासन है।
ये
नहीं,
ये अर्थपूर्ण बात है।
सिर्फ और सिर्फ अनर्थ अनर्थपूर्ण बात करेंगे।
अब ये तो बना दिया इन्होंने, ये सुशासन है। देखिए सुशासन, सुशासन मैं बताता हूं इनका सुशासन कि आपने जीएसएस बना दिया 132 केवी का, और जीएसएस बना करके उसका जो लाइन आनी थी ना उसकी जगह नहीं है, क्योंकि वो बीच में जगह जो है, और उसके बाद आज नहीं तो आपने, हाँ तो हम कह रहे कुशासन था ये।
सुशासन का दावा आप कर रहे हैं पंकज जी, सुशासन की बात आप कर रहे हैं, हमारी सरकार की बात मत करिए।
जिस आदमी को ये पता नहीं कि बिजली कहां से आएगी, अरे भाई तुम,
हमारी सरकार को प्रदेश की जनता ने जो मैंडेट दिया वो पता है हमें, लेकिन आज भी आप दावा कर रहे हैं कि हम सुशासन दिवस मना रहे हैं।
अरे मैं बाड़मेर में डैम बना दूंगा तो क्या होगा साहब, ये तो बताओ क्या शासन दूं?
आप ये बताइए, आपके सुशासन में आपने प्रदेश की जनता को क्या
सही बात है।
मैं बता रहा हूं ना आपको, मैं बता तो रहा हूं, मैं बता तो रहा हूं आपको।
दिया, क्या दिया, आप उसका जवाब दीजिए। congress ने क्या किया पिछले पांच साल में,
अश्विनी जी देखिए, सुशासन के नाम पर
देखिए मुझे
उसकी
चलिए
जो है,
देखिए
बातें
आप दोनों, आप
एक
आप करना छोड़
दोनों से
मिनट, एक मिनट, एक मिनट
दीजिए।
सुना मैंने, भंवर सिंह जी आपको सुनूंगा, फिर एलसी जैन साहब काफी देर से उनसे बात करूंगा।
अश्विनी जी, हाँ अश्विनी जी, अभी सुशासन के नाम पर आप जो देख रहे हैं, देश में जिस मतदाता ने वोट दिया ना उसकी तो कोई सरकार को परवाह नहीं है, जिसने नोट दिया ना उसकी सरकार परवाह कर रही है। पिछले एक साल से, एक साल से उसी की परवाह कर रही है सरकार, और नहीं परवाह कर रही है।
चलिए ये एक बड़ा सवाल है एलसी जैन साहब, अब आप भी बताइए आपका क्या कहना है जी। जैन साहब, एलसी जैन साहब आप तक आवाज पहुंच रही है? लगता है कॉलर डिस्कनेक्ट हो गए, ब्रेक पर जाने का वक्त हो गया है, ब्रेक पर जा रहे हैं। ब्रेक के बाद जब आखिरी दौर में लौटेंगे तो समझने की कोशिश करेंगे, पंकज जी से फिर जवाब लेने की कोशिश करेंगे। अगले चार साल में प्रदेश सरकार और तो फिर अगले साढ़े चार साल में केंद्र सरकार ऐसा क्या करने जा रही है जिसको आज सेलिब्रेट किया गया। वाजपेयी के लिए क्या सच सच में एक बड़ी सौगात होगी आज का दिन? ब्रेक के बाद जानेंगे।
अच्छा शासन तो अब देखो काम तो हो रहे हैं। अच्छा शासन तो यही दिखा रहा है कि भाई आप काम कर रहे हैं।
उम्मीद तो है आने चाहिए और कुछ काम किया भी है उन्होंने और कुछ आगे करने की संभावना भी लग रही है उनकी।
लग तो बुरे ही रहे भी दिन अच्छे तो नहीं लग रहे। क्या पता अब अच्छे भी हो जाए भरोसा नहीं है कुछ भी कह सकते हैं।
सब उम्मीद ही कर रहे हैं अच्छे दिन आएंगे। सोच रहे हैं सब कि यहाँ आएंगे आएंगे अभी तक नज़र नहीं आया वैसे।
आज हमारा सवाल था क्या सुशासन दिवस मनाने से अच्छे दिन आएंगे, और इस पर आपकी जव-, आपके जवाब हमें मिले। देखते हैं, महज अट्ठाईस फीसदी लोग मानते हैं कि सुशासन दिवस के जरिए अच्छे दिन अच्छी सरकार आ सकती है। आखिर सुशासन के लिए जिम्मेदार कौन है और फिर इसके लिए शिकायतें तमाम हो गई है, सुझाव क्या हो सकते हैं? भंवर सिंह जी आपसे शुरुआत करना चाहेंगे।
देखो, ये सरकार को क्या है, मैं आपको पहले भी आपके डिबेट में बता चुका, कॉर्पोरेट सेक्टर चला रहा है और कॉर्पोरेट सेक्टर ये चाह रहा था कि congress की जो नीतियां वो लागू नहीं कर पा रही थी, सुधारवादी, उनको तेजी से लागू करने के लिए उनको एक चेहरा चाहिए था। वो चेहरा था मोदी, जो पूंजीपतियों के द्वारा प्रोजेक्ट किया गया। ये कोई देश की जनता का चेहरा नहीं है मोदी, मोदी कॉर्पोरेट सेक्टर का चेहरा है। उसने वही काम कर रहे हैं जो congress नहीं कर पा रही थी, जो बिल वगैरह जो पूंजीपतियों के हित में थे, जो पाइपलाइन में चल रहे थे, congress जिनके ऊपर कार्य नहीं कर पा रही थी गठबंधन की वजह से, आज मोदी वही तो काम कर रहे हैं। आधार को भी उन्होंने लगा दिया है, सारे जो है बिल जो है बीमा के, ऋण के सब ला करके। आप देखो, सबसे बड़ी जो मोदी जी कल तक ये कहते थे कि सब पार्लियामेंट की जो है हंसी उड़ा रही है congress, आज मोदी खुद क्या कर रहे हैं? बिल जो एक समिति को सौंपा हुआ है बीमा बिल, आज उस बीमा बिल को वो अध्यादेश के जरिए, शर्म आने की बात है। ऐसा देश में प्रधानमंत्री होना नहीं चाहिए। ये देश की जनता का अपमान और पार्लियामेंट का अपमान आज उन्होंने किया है कि इस तरह का अध्यादेश ला रहे, गैर कानूनी है, उसको ला नहीं सकते। जब एक प्रवर समिति को अगर कोई मामला सौंप दिया है तो उसके बाद आप अध्यादेश खाली ओबामा को राजी करने के लिए ये छब्बीस जनवरी को बुला रहे हैं अमेरिकन को, कल तक जो अमेरिका उनको आने नहीं देता देश में, जिसकी आलोचना करते आज उसके सामने घुटने टेक के लोटे हुए उसके पैरों के अंदर। क्यों? अपने सोर्स से, जो मंत्री राजस्थान में कह रहे हैं अपने सोर्स पैदा करो, निगमों को, निकायों को, खुद ही भारत सरकार क्यों झोली फैलाए फिर रही है अमेरिका के उनके, क्यों जाकर के दुनिया में जा रहे हैं एफडीआई के लिए?
क्या किया क्या जाना चाहिए?
क्या आ रहा है? मैं कह रहा हूं एफडीआई में आया क्या अभी तक? आज इन्होंने छह महीने में देश के ये सॉल्यूशन ये है कि देश के जो संसाधन है जिनकी लूट मच रही है उसके ऊपर रोक लगानी चाहिए।
भंवर सिंह जी करना क्या चाहिए?
जो ब्लैक का पैसा भारत में ही है, जमीन में सबसे ज्यादा ब्लैक का पैसा पड़ा हुआ है, काला धन विदेशों में इतना नहीं है जितना भारत में। क्यों नहीं निकालती सरकार? इनके खुद नेता और इनके मंत्री दबा के बैठे काला धन, सरकार के लोग बैठे दबा के, उसको इनको कवर करना चाहिए ना। आज जमीनों का रिकॉर्ड पूरे देश में कंप्यूटराइज होना चाहिए। कोई भी जमीन इधर से उधर बिकती है, जैसे अमेरिका में है, हर चीज रिकॉर्ड पर है। यहाँ क्यों नहीं होता साहब ये कंप्यूटराइजेशन?
चलिए, ये एक बड़ा सॉल्यूशन होता है।
करना चाहिए ना इसको।
लोकेश जी, मैं आपके पास आऊंगा और आपसे भी सॉल्यूशन जानना चाहूंगा।
आज ब्लैक जो काम हो रहा है सारा इसी पे है।
जी शुक्रिया भंवर सिंह जी। लोकेश जी,
देखिए, जहां तक सुशासन की बात भारतीय जनता पार्टी करती है तो एक आम आदमी के हिसाब से आम नागरिक के लिए सुशासन का सीधा सा आरोप नहीं, मैं मैं सुझाव दे रहा हूं कि आम नागरिक के लिए सुशासन का अभिप्राय उसकी रोजमर्रा की जिंदगी में सहूलियत का होना है और उस सहूलियत को लाने के लिए भारतीय जनता पार्टी को प्रयास करना होगा, क्योंकि जिस तरीके के लुभावने वादे जो उन्होंने किए थे, देखिए सबसे बड़ा मुद्दा इन्होंने रखा था महंगाई का, भ्रष्टाचार का, उस पर इन्हें लगाम लगानी चाहिए।
आरोप छोड़ दीजिएगा, अब सुझाव दीजिएगा।
और जिस पेट्रोल डीजल के भाव को ये कहते हैं हमने कम कर दिया, अंतर्राष्ट्रीय मार्केट में जो कम हुआ, तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि उसे पूरे देश में लागू करना चाहिए, उससे माल भाड़े किराए में कमी लानी चाहिए, तमाम जो और इन्होंने जितने तरीके के टैक्सेस लगा रखे हैं उन्हें कम करना चाहिए, ताकि आम आदमी को महसूस हो कि सरकार बदली है और कहीं ना कहीं उनकी सुनवाई हुई है, चाहे वो महंगाई के रूप में उनको रियायत दी जाए, उन्हें राहत दी जाए। इसी प्रकार तमाम ऐसे कार्य किए जाने चाहिए जिसे लेके आम आदमी संतुष्ट महसूस करे, अपने आप में कहीं ना कहीं ये सोचे कि ये सरकार बदली है और नरेंद्र मोदी जिसको हमने इस देश का प्रधानमंत्री बनाया है वो हमारी बात सुन रहा है। उन्होंने इस पिछले सात महीने में सिर्फ और सिर्फ विदेशी भ्रमण के अलावा कोई काम नहीं किया है।
जी लोकेश जी, चलिए मैं बिल्कुल अब पंकज जी, मैं पंकज जी के पास आऊंगा। पंकज जी, आपको कोई बीच में नहीं रोकेगा, डेढ़ मिनट अगला आपका है। मैं आपसे ये जानना चाहूंगा, भंवर सिंह जी का और जो लोकेश जी की बात है, क्या वो दोनों बातें आपके गुड गवर्नेंस में कहीं शामिल है?
देखिए मैं भंवर जी की उसका दे रहा हूँ। भंवर जी की सरकार जो है कल, कल जो वेस्ट बंगाल में सरकार थी, इन्हों के यहाँ से अभी तक जो है लैंड रिकॉर्ड क्या नहीं, मैं ये कह रहा हूँ आपको, देखिए लैंड रिकॉर्ड का क्या होगा सब सारे सारे जो है बने
आरोप पे बताइए, अब अब आप बताइए, अपना एजेंडा बताइए।
नहीं नहीं, लैंड रिफॉर्म तो हमारे India में सबसे ज्यादा हम ही ने किया है।
जाएंगे। दूसरी जो नहीं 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 दूसरा मैं बता रहा हूँ, दूसरा जो है आप जो जो कहा, देखिए
ये तो दुनिया ने माना है कि बंगाल में लैंड रिफॉर्म हुआ है, बाकी कहीं नहीं हुआ है।
जी
अश्विनी जी जो कहा, इन्होंने कहा कि पेट्रोल प्राइसेस जो है इंटरनेशनल मार्केट में डॉलर प्राइसेस गिरी, लेकिन आप इसके साथ साथ ये भी देखिए कि जिन यूरोपीय कंट्रीज की जो विदेशी मुद्रा के अंदर जो गिरावटें रही डॉलर के प्राइसेस में, उसको भी कैलकुलेट करके चलिए कि उन मुद्राओं का क्या हालत रहा जिसमें भारत सबसे स्ट्रांग रहा कि उसकी मुद्रा में गिरावट नहीं आई। इसके कारण क्या रहे कि आपका सुशासन।
अरे साहब चौसठ डॉलर हो गया यार, पंकज जी झूठ तो नहीं बोलो यार, कम से कम।
सर आप आप
भारतीय मुद्रा की
जो
आप दूसरी चीज देखिए
गिरावट आपके
मोदी जी, मोदी जी
ना, नहीं आप
शासन
आए थे,
दूसरी मतलब देखिए ना,
में, नरेंद्र मोदी
मोदी जी जब
नहीं
जी के समय में जो हुई,
आए थे जब अट्ठावन रुपए अट्ठावन
चौसठ कह रहे सर ये गलत बात है,
उतनी
रुपए से अब चौसठ हो गया है।
ये ये आपको समझे नहीं, नहीं ये गलत बात नहीं
गिरावट उतनी गिरावट कभी
देखिए,
ये तो
किसी
मैं बता बिल्कुल
देखिए दूसरी
शासनकाल में नहीं हुई।
पंकज जी मैं बोलूंगा
मुद्राओं की तुलना की
मोदी
आप
आपके लिए।
जी जब
बात कर रहा हूं
आप आप गलत
आए थे,
पंकज जी, पंकज जी को
तथ्य पेश मत कीजिए,
सर, या तो ये नहीं दूसरी
बोल लेने दीजिए, आप बोलिएगा,
आप गलत तथ्य
मुद्राओं की तुलना में,
आप बोलिएगा।
मत पेश कीजिए पंकज जी, जो
दूसरी मुद्राओं की
नहीं ये
सच है वो बताइए।
तुलना में आज जो चीज हो यदि गलत होगा मैं आपके यहाँ पे आके मानूंगा, आपके यहाँ के माफी मांगूंगा।
मोदी जी ने खुद ने कहा था कि डॉलर गिर रहा है, हमारा रुपया गिर रहा है तो और और ज्यादा गिरा है, रिकॉर्ड तोड़ गिरावट है रुपए में मोदी जी के जमाने में।
दूसरी मुद्राओं के मामले में भारत की मुद्रा जो है स्ट्रांग रही है।
भंवर सिंह जी और लोकेश जी आप बोलिएगा।
ये ये जो है आपकी जो है जो है सीएनबीसी टीवी ना आपको रोजाना इस चीज को कहता है। दूसरा, आज की डेट के अंदर जो फोर, फोरकास्ट है सीएनबीसी में, जो अमेरिकन जो इकोनॉमिस्ट है, देखिए मैं बता रहा हूं आपको, नहीं नहीं नहीं, उस सुशासन की बात कर रहा हूं।
देखिए पंकज जी अभी भी मेरे सवाल का जवाब नहीं मिला, आप क्या करने जा रहे हैं? आप उपलब्धियां गिना रहे हैं, मैं पूछ रहा हूं कि आगे क्या होने जा रहा है।
देखिए देखिए आगे जो होने जा रहा है, आज चाहे किसी भी चीज में डिसीजन मेकिंग की जो बात थी, चाहे हमने पहले भी की, चाहे गैस प्राइसिंग की बात हो, चाहे स्पेक्ट्रम की बात हो, चाहे कोल की बात हो, हमने डिसीजन फास्ट लिए और फास्ट लेंगे। आज जो है जिस कारण से पर्यावरण के जो है आपके मुद्दे रुके हुए थे, पर्यावरण के उसमें एक भी डिसीजन पेंडिंग नहीं है, लगभग लगभग सारे डिसीजन आपके जो है क्लियरेंस के ऊपर हैं।
चलिए
आम आदमी को
आज जितने बड़े प्रोजेक्ट,
चलिए मैं मैं
राहत
एक सेकंड देखिए,
आपका डेढ़
देने का कौन सा काम
एक सेकंड नहीं,
मिनट पूरा हुआ। देखिए लोकेश जी,
करेंगे आप, उसका
एक सेकंड।
अब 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 मैं नहीं चाहूंगा बीच में कोई बोले।
जवाब दे दीजिए पंकज जी कि आम आदमी को कैसे राहत मिलेगी।
चलिए मैं, मैं बिल्कुल, अब मैं ओम सैनी जी आखिरी कमेंट के लिए आपके पास आऊंगा। मैं जो उम्मीद कर रहा था, आम आदमी जो सोचता है गुड गवर्नेंस की बात, जिसके लिए तीनों जानते हैं कि छोटे छोटे मुद्दे हैं जो सुशासन का प्रतीक होते हैं, वो मुद्दे कहीं तीनों की बातों में नजर नहीं आए। क्योंकि सुझाव में जब मैं एक्सपेक्ट कर रहा था, मैं सोच रहा था कि कम से कम कोई अफसरों पर बात करेगा, कोई सरकारी कामकाज पर बात करेगा, कोई कोशिश करेगा इस बात को जताने और समझाने की कि आम आदमी के लिए रोजमर्रा में क्या परेशानी आती है, सब्जी दाल भात का भाव किस तरह से बढ़ता है और घटता है, उस पर जब परेशानी आती है कहीं ऐसे सुझाव आएंगे। अब मैं आपसे जानना चाहूंगा।
देखिए, कल्याणकारी राज्य की हैसियत से राज्य की कुछ जिम्मेदारियां बनती हैं और वो ये जब से ग्लोबलाइजेशन के ज़माने के साथ में रिफॉर्म्स के नाम पे जो कॉरपोरेट डोमिनेशन वाली जो इकोनॉमी आई है, मार्केट ओरिएंटेड, उसके इम्पैक्ट हैं। अब ये कहें कि साहब अशोक जी ने कुछ ज़्यादा खर्च कर दिया, वसुंधरा जी ने कर दिया। देखिए, दरअसल ये मामला स्टार्ट हुआ था भैरव सिंह जी के ज़माने से और लगातार हम उधार की उधार के रास्ते से ही विकास करते आए हैं। हमारे पास में अपना रेवेन्यू का कोई जरिया नहीं है।
जी।
ऐसी स्थिति में जिम्मेदारी बन जाती है राज्य की कि लोगों को सस्ता भोजन, सस्ता मकान, सस्ता कपड़ा ये सब मिलना चाहिए, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशनली बाध्य है उनको लागू करने के लिए। ऐसी स्थिति में कोई बहाना बनाने की बात बात अगर करती है सरकार, चाहे कोई सी भी सरकार हो, चाहे केंद्र की सरकार हो, चाहे राज्य की सरकार हो, और इंतज़ार करने की बात करती है तो वाजिब नहीं है। उनको सबसे पहले ये जो ज़रूरत की चीज़ें हैं, महंगाई, भ्रष्टाचार और क्या जिसे ये जो कानून और प्रशासन की बातें हैं, इनको सुधार करने का तत्काल काम करना चाहिए। इसके लिए जैसे मुख्यमंत्री ने कहा कि एक साल के लिए नहीं, हम पाँच साल के लिए आए हैं और इंतज़ार करते रहिए, हम वादे पूरे करेंगे, ये कोई जवाब नहीं है। ऐसे में लोगों का सब्र टूट रहा है, हमने आज देखा ही है सब लोग किस तरह की बातें पूछ रहे हैं।
जी।
तो ऐसी स्थिति में जब तक आप महंगाई, रोजगार नहीं, महंगाई कम ना करेंगे, रोजगार का इंतजाम ना करेंगे, जो आपने वादे किए थे, जो कुशासन की बात करके आप शासन में आए, उनको आपको दूर करना चाहिए। यही सुशासन है।
ये एक आइडियल सिचुएशन है और उसको आप समझ सकते हो। खास मेहमानों का शुक्रिया अदा करेंगे और उम्मीद करेंगे सुशासन के लिए आप इंतजार करेंगे। आज पाकिस्तान ने मोहम्मद अली जिन्ना को याद किया, हिंदुस्तान ने मदन मोहन मालवीय और अटल बिहारी वाजपेयी को याद किया।